What's up everyone, welcome back to the channel. तो आज हमें कंप्लीट करना है AD-AS। मुझे ऐसा लगा था कि हमने 7 और 8 कर लिया और 9 पेंडिंग है तो मैं 9 डाल दूंगा, बट जब मैंने प्लेलिस्ट चेक करा तो मैंने देखा हमने 7 कंप्लीट करा है, 8 एंड 9 दोनों रह रहे हैं। तो हम एक काम करते हैं, हमारे शेड्यूल के हिसाब से आज हम चैप्टर 8 मैं आपको करा देता हूँ। 7 और 8 आप आज पूरा कर लो, कल हम मनी बैंकिंग करेंगे, नॉर्मल जो हमें करना ही था as per schedule. Money banking आ जाएगा 10 बजे, शाम को 5 बजे उसके PYQs आ जाएंगे। परसों सुबह 10 बजे मैंने कोई भी लेक्चर नहीं रखा था क्योंकि हमारा नेशनल इनकम ऑलरेडी कंप्लीट था। तो मैं क्या करूंगा, परसों सुबह आपको चैप्टर 9 दे दूंगा और शाम को जो PYQs कराऊंगा वो नेशनल इनकम और इस यूनिट के एक साथ करा दूंगा, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो ठीक है, शुरू करते हैं chapter number 8 income determination and multiplier. आप 7 और 8 प्रिपेयर करो, आपको भी करना आसान रहेगा। चलिए लेट्स बिगिन। तो चलो यार चैप्टर को शुरू करते हैं। बहुत ही आसान साधारण सा चैप्टर है, Income determination and Multiplier. मेरे पास नोट्स हैं, बट एज ऑलवेज मैं पहले चीजें तुम्हें लिख के समझाऊंगा, उसके बाद हम नोट्स पे चलेंगे। ठीक है, Income determination and Multiplier में है क्या? देखो यहां पे हम लोग ढूंढने वाले हैं इक्विलिब्रियम। शब्द सुना सुना लगता है, इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ इनकम या फिर आउटपुट एंड एम्प्लॉयमेंट। अब ये जो चैप्टर है ना बच्चे, ये चैप्टर कीन्स की थियरी है पूरी की पूरी। कीन्स कौन है? प्रोफेसर जे एम कीन्स, जिन्होंने इक्विलिब्रियम का पूरा थ्योरी दिया है मैक्रो इको में, तो बहुत पॉपुलर नाम है। इनकी थियरी को क्या बोला जाता है? कीनीजियन थियरी। थियरी को क्या बोला जाता है? कीनीजियन थियरी। तो आप जब भी पढ़ोगे इस चैप्टर को तो कीन्स शब्द याद रखना, इनकी थ्योरी जिसको हम कीनीजियन थ्योरी बोलते हैं ये याद रखना। और इन्होंने ये बोला कि जो इक्विलिब्रियम है वो हमें कहां पे मिलने वाला है इकोनॉमी में, बट वहां तक पहुंचने से पहले इस शब्द का मतलब तो जान लें। तो आप अगर थोड़ा बहुत आपको याद है क्लास 11, तो माइक्रो इकोनॉमिक्स में सबसे पहले आपने पढ़ा था कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम। अगर आपको थोड़ा बहुत याद है तो हमने पढ़ा था कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम, फिर हमने पढ़ा था प्रोड्यूसर्स इक्विलिब्रियम, फिर हमने पढ़ा था मार्केट इक्विलिब्रियम। तीनों ही चीजों में equilibrium word was common. Equilibrium होता क्या है? इक्विलिब्रियम एक ऐसी पोजीशन होती है जिसको चेंज नहीं करा जाता, मतलब वो एक बेस्ट पोजीशन होती है, पोजीशन ऑफ नो चेंज या पोजीशन ऑफ रेस्ट, उसको हम इक्विलिब्रियम बोलते हैं। अब कंज्यूमर कहां पे इक्विलिब्रियम पे होता था? जहां उसको मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन मिलता था। प्रोड्यूसर कहां इक्विलिब्रियम पे होता था? जहां उसको मैक्सिमम प्रॉफिट्स मिलते थे। मार्केट कहां इक्विलिब्रियम पे होता था? जहां पे कंज्यूमर और प्रोड्यूसर दोनों खुश, यानी कि जो हम क्लास 11th में मार्केट इक्विलिब्रियम पढ़ते थे, ऐसा डिमांड आता था, ऐसा सप्लाई आता था। यहां जहां पे डिमांड सप्लाई बिल्कुल इक्वल होते थे, इसको हम इक्विलिब्रियम बोलते थे, मार्केट इक्विलिब्रियम। अब ये जो मार्केट इक्विलिब्रियम आपने पढ़ा, ये मार्केट इक्विलिब्रियम कौन सी इकोनॉमिक्स का पार्ट था? माइक्रो इकोनॉमिक्स का। यहां पे हम माइक्रो नहीं पढ़ते, यहां पे हम क्या पढ़ते हैं? मैक्रो। अब मैक्रो में डिमांड नहीं होता, क्या होता है? एग्रीगेट डिमांड होता है। सप्लाई नहीं होता, क्या होता है? एग्रीगेट सप्लाई होता है। तो इसका मतलब यहां पे जो इक्विलिब्रियम मिलेगा, कीन्स ने बोला यहां पे जो इक्विलिब्रियम मिलेगा वो इक्विलिब्रियम वो होगा जहां पे एग्रीगेट डिमांड बराबर होगा एग्रीगेट सप्लाई के। अरे वाह, ये है लॉजिक। जैसे क्लास 11th में डिमांड बराबर सप्लाई, दोनों खुश। भाई देखो, किसी भी इकोनॉमी में दो लोग हैं, कंज्यूमर प्रोड्यूसर। मैक्रो लेवल पे जब आप पढ़ते हो तो चार सेक्टर हैं। कौन कौन से चार सेक्टर हैं? कंज्यूमर्स यानी कि households, firms, government, rest of the world. Government और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड को हम कंसिडर ही नहीं कर रहे, क्योंकि आप जानते हो कि एडी सिर्फ और सिर्फ सी प्लस आई और एएस सी प्लस एस, यही तो पार्ट लेके चलते हैं। टू सेक्टर मॉडल पढ़ रहे हैं, यहाँ पे अजम्पशन अभी भी वही है कि there are two sectors in the economy. तो हम लोग क्या कंसिडर करके चल रहे हैं कि जहां पे एडी एएस के बराबर होगा उसी को हम इक्विलिब्रियम बोलेंगे। उसके सामने जो आउटपुट होगा वो इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ आउटपुट, उसके सामने जो इनकम होगा वो इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ इनकम, उसके सामने जो एम्प्लॉयमेंट होगा वो इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ एम्प्लॉयमेंट। सही है या नहीं है? अब अगर इसको आप ध्यान से देखो तो C plus I C plus S, यहां से सी से सी खत्म हो गया, इसका मतलब I is equal to S B हो गया। यस, तो कीन्स ने जो आपको अप्रोचेस दी हैं, अप्रोचेस टू फाइंड इक्विलिब्रियम, जो कीन्स की अप्रोच है इक्विलिब्रियम फाइंड करने की, वो दो अप्रोच हैं। एक है AD is equal to AS, एक है S is equal to I। Saving investment approach बोलते हैं इसको, और इसको ADS अप्रोच बोलते हैं। अकॉर्डिंग टू ADS अप्रोच, जहां पे AD बराबर AS है वो इक्विलिब्रियम है। अकॉर्डिंग टू SI अप्रोच, जहां पे सेविंग बराबर इन्वेस्टमेंट है वो इक्विलिब्रियम है। सिंपल। आओ अब टेबल की मदद से जानते हैं। आ जाओ सर, कौन सी टेबल लें? वही टेबल जो पूरे चैप्टर में मैंने तुम्हें लेने को बोली है, सेम वही टेबल ले लेनी है। इनकम ले लेते हैं 0, 100, 200, 300, 400, 500, 600, है ना। कंजम्पशन कितनी लेते हो? पहले 40, फिर 80 80 का डिफरेंस, 80 80 से बढ़ा दो, 40, 120, 200, 280, 360, 440, 520, यही ली थी टेबल पूरे चैप्टर में। उसके बाद इन्वेस्टमेंट ऑटोनॉमस लेनी है, 20-20 का ले लो या 40-40 का ले लो, कुछ भी ले सकते हो, तुम्हारी इच्छा है, जो मन करे वो ले लेना, ठीक है। ये हमारे पास, अ, y is equal to C plus I हो गया, परफेक्ट है। अच्छा, अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि सेविंग भी बता दो, तो सेविंग क्या होता है? जितना इनकम है उसमें से जो कंज्यूम कर लिया वो हटा दो तो सेविंग आ जाएगा। भाई 600 रुपये कमा रहा हूँ, 520 का खर्चा कर रहा हूँ, तो सेविंग कितना आएगा? 80। 500 कमा रहा हूँ, 440 का खर्चा कर रहा हूँ, 60। ऐसे ही माइनस करते जाओ, 40, 20, 0, माइनस 20, माइनस 40। ये जो होता था जीरो लेवल पे कंजम्पशन, इसको क्या बोलते थे हम? ऑटोनॉमस कंजम्पशन। और ऑटोनॉमस कंजम्पशन ही किसके बराबर होता है? नेगेटिव सेविंग के। याद आया थोड़ा थोड़ा आ रहा है याद? ठीक है। अब जब एडी निकालोगे तो एडी कैसे निकलता है सर? एडी होता है सी प्लस आई, और एएस कैसे निकलता है सर? सी प्लस एस, है ना। तो सी प्लस आई करो जरा, 40 प्लस 20 60, 120 प्लस 20 140, 220, 300, 380, 440, 460, 540। डन। और एएस क्या होता है? एएस होता है C plus S, 40 minus 40 0, 120 minus 20 100। और मुझे तो पहले से पता है ये क्या आने वाला है। अरे सर ये कैसे पता चला? भूल गए या याद है? मुझे बताना जरा कमेंट्स में। भूल गए या याद है? वीडियो को पॉज करो और मुझे बताओ मुझे कैसे पता था कि ये 0 200 100 200 300 400 500 600 ही आने वाला होता है। पॉज करो और बताओ फटाफट से। सर इसका सिंपल सा लॉजिक था कि जो इनकम होता है वो ही एएस होता है, हमने पढ़ा था income is equal to AS is equal to C plus S. आ गया ना याद? परफेक्ट। अब देखो एडी और एएस कहाँ पे इक्वल आ रहे हैं, एडी और एएस कहाँ पे इक्वल आ रहे हैं? एडी और एएस इक्वल आ रहे हैं, ये आ गया 300 300। इसका मतलब AD is equal to AS आ गया, तो इसी को हम क्या बोलेंगे? इक्विलिब्रियम। सर आपने तो बोला था दो अप्रोच होती हैं, एडीएस एसआई भी तो होती है, चेक करो क्या इसी पे सेविंग और इन्वेस्टमेंट भी बराबर आ रहे हैं। अरे वाह, इसी पे सेविंग और इन्वेस्टमेंट भी बराबर आ रहे हैं, इसका मतलब यही है equilibrium. Perfect. Equilibrium level of income कितना आ गया? 300। परफेक्ट हो गया या नहीं हो गया? तो ये हमारे पास बेसिकली ऑप्शन रहता है, इस तरीके से आप इक्विलिब्रियम ढूंढते हो। अब सर आपने तो वहां पे एम्प्लॉयमेंट भी लिखा था, तो यहाँ एक कॉलम और ले लेना जिसको हम क्या बोलेंगे? एम्प्लॉयमेंट।
इसको हम क्या बोलेंगे? एम्प्लॉयमेंट। इसको ले लो 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60। ये आप एम्प्लॉयमेंट का कॉलम ले लोगे और कुछ नहीं है। परफेक्ट हो गया। अब ये ऊपर चेक करो, ऊपर क्या है? इससे ऊपर इक्विलिब्रियम से पहले एडी ज्यादा है, एएस कम है। देखो पूरे इन दोनों में चेक करो, एडी ज्यादा है, एएस कम है, एडी ज्यादा है, एएस कम है। तो जब भी एडी ज्यादा होता है एएस से, इसको हम लोग बोलते हैं एक्सेस डिमांड। इसको हम क्या बोलते हैं? Excess demand. यहां पे एडी कम है और एएस ज्यादा है, यहां पे AD is less than AS, इसको हम बोलते हैं डेफिशिएंट डिमांड। तो हमारे पास बच्चे तीन चीजें इस टेबल से आप सीख रहे हो। सबसे पहले equilibrium, then excess demand and then deficient demand. I hope आपको ये टेबल बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी और आपको इक्विलिब्रियम भी मिल गया होगा। करो जल्दी से, हो गया काम, परफेक्ट। अब सपोज वहां पे सिर्फ AD AS का ही एक्सप्लेनेशन आया, वो मैं अभी आपको दिखाऊंगा आपको कैसे लिखना है, बट कर्व आपको उसके बाद बनाना होगा। अब आप जानते हो एडी का कर्व कैसा होता है, इस तरीके से एडी, और एडी में हम क्या-क्या चीजें लेके चलते हैं, ब्रैकेट में लिख दूंगा C प्लस आई, ठीक है। अब आपको मुझे बताना है, क्योंकि मैं बहुत सारे क्वेश्चंस पूछता हूं इस चैप्टर में कमेंट्स में, कि क्या एडी यहां से जीरो से शुरू हो सकता है, और अगर नहीं हुआ तो उसका क्या कारण है, क्या कारण है। और एएस की जब मैं बात करता हूं तो हम एएस ले लेंगे यहां से सीधा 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 इस तरीके से, इसको एएस ले लिया, एएस को बोला C प्लस एस। एएस का यहाँ पे एक एंगल होता है जिसको हम बोलते हैं 45 डिग्री का एंगल, ओके। उसके बाद ये जहां पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं इसी को हम लोग बोलते हैं इक्विलिब्रियम, और ये है इसका equilibrium level of income output employment. यहाँ पे आपको equilibrium level of income output employment मिल रहा है, और इधर आप ले रहे हो AD AS। परफेक्ट है या नहीं है? दिस इज हाउ आप AD AS अप्रोच में कर्व बनाते हो, ठीक है। अब इससे पहले जो सिचुएशन आ रहा है, फॉर एग्जांपल आप आ, ये तो हो गया आपका O, इसको Q ले लो, ठीक है। अगर मैं यहां ले लूं इस पॉइंट पे, इसको Q1 ले लूं, तो Q1 पे अगर आप ऊपर चलो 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 चलो, तो ये पॉइंट आया, ये क्या है, ये AS है। चलो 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 चलो, ये एक पॉइंट आया, ये क्या है, AD है। तो इस पॉइंट पे अगर आप देखो, इस पॉइंट पे अगर आप देखो तो AD ज़्यादा है AS से, इसी को हमने एक्सेस डिमांड बोला था। परफेक्ट, यहाँ पे आप मेंशन करके आना, AD ज़्यादा AS है तो इसको हम एक्सेस डिमांड बोल रहे थे।
तो हमें इसको किधर की तरफ लेके चलना होगा, इधर की तरफ, ताकि हम इक्विलिब्रियम पे आ पाए। कैसे जाते हैं मैं अभी सिखाऊंगा। और अगर हम इधर चलें, इसको ले लूं Q2, तो यहां से ऊपर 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 चलते रहो। थोड़ा इसको आगे खींच देना, थोड़ा सा और खींच देना। ये आ गया आपका क्या, AD, और ये आ गया क्या आपका AS। तो इस सिचुएशन में क्या है, जो AD है वो कम है किससे, AS से। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं डेफिशिएंट डिमांड। तो हमें इसको भी कम करना है और किधर की तरफ लेके आना होगा, इधर की तरफ, क्योंकि हमें आना इक्विलिब्रियम पे ही है। ओके परफेक्ट। तो ये डायग्राम तो आप कब बना के आओगे, ADAS अप्रोच में। जब हम सेविंग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं बेटा, तो सेविंग इन्वेस्टमेंट भी इसके बराबर ही होता है, है ना। तो क्या होगा वहां पे, सेविंग इन्वेस्टमेंट की जब मैं बात करता हूं तो इन्वेस्टमेंट तो ऑटोनॉमस है, इस तरीके से इन्वेस्टमेंट का कर्व बनता है, स्ट्रेट लाइन, राइट। और सेविंग का कर्व नेगेटिव से शुरू हो जाता है, ये हमारी सेविंग है। तो जहां पे सेविंग और इन्वेस्टमेंट बराबर होगा, ये इसको हम इक्विलिब्रियम बोल देते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इक्विलिब्रियम। कुछ बच्चे ब्रेक इवन पॉइंट से कंफ्यूज होते हैं, तो बेटा ब्रेक इवन पॉइंट ये है, this is break even point, ये हमारा ब्रेक इवन पॉइंट है जहां पे सेविंग जीरो होता है। ये इक्विलिब्रियम है जहां पे सेविंग बराबर इन्वेस्टमेंट होता है, समझे। तो do not get confused with break even point and equilibrium. Equilibrium काफी आगे आता है और ब्रेक इवन पॉइंट पीछे रह जाता है, ठीक है। ऐसे ही ADS में भी कुछ बच्चे ब्रेक इवन पॉइंट में कंफ्यूज रहते हैं। बच्चों ब्रेक इवन पॉइंट ADS से नहीं होता, ब्रेक इवन पॉइंट कहां पे होता है, जहां पे इनकम बराबर कंजम्पशन हो। कंजम्पशन कर्व तो मैंने बनाया ही नहीं है इसके अंदर, ठीक है। चलो, तो ये आपका इक्विलिब्रियम एसआई अप्रोच से हो गया, परफेक्ट। ये आपको एसआई अप्रोच में कर्व बना के आना होगा। आई थिंक आप लोगों को पूरा इक्विलिब्रियम का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब इसमें भी, इसमें भी ऐसी चीजें होती हैं। देखो यहां पे भी ये हम क्वांटिटी लिखेंगे, इसको हटाता हूं, ब्रेक इवन पॉइंट मैं आपको समझा चुका हूं। यहां पे अगर मैं एक पॉइंट यहां ले लूं Q1, यहां से आप ऊपर चलो ऊपर चलो ऊपर चलो, तो ये एक पॉइंट आया सेविंग का और ये एक पॉइंट आया इन्वेस्टमेंट का। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जो आपका इन्वेस्टमेंट है वो ग्रेटर देन सेविंग्स है, ओके। और अगर मैं इधर चलूँ, ये आ गया Q2, तो ये एक पॉइंट आया, एक ये पॉइंट आया। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे आपका जो सेविंग है वो ग्रेटर देन इन्वेस्टमेंट है। तो ये दोनों सिचुएशंस हैं, इसमें भी हमें इधर की तरफ चलना है और इधर की तरफ चलना है, आना इक्विलिब्रियम पे है, ओके परफेक्ट। चलो अब मैं आपको दिखाता हूं कि हमने नोट्स में क्या-क्या लिखा हुआ है। आओ सर, सबसे पहले आ जाता है हमारे पास determination ऑफ इक्विलिब्रियम। एक तो मुझे अभी ये जो बोर्ड है ब्राइटनेस इसमें सबसे कम है यार, वाह।
ढूंढनी पड़ती है इसमें option. This is a new board, तो मुझे भी चलाना नहीं आता ये वाला सही से। <laughs> Determination ऑफ इक्विलिब्रियम लेवल, तो इक्विलिब्रियम लेवल कहाँ पे मिलता है, देखो क्या लिखा, अकॉर्डिंग टू कीनीजियन थियरी, सब समझा दिया मैंने आपको, आपके लिए बहुत सिंपल है। Economy is in equilibrium when aggregate demand for goods and services is equal to aggregate supply, clear. उसके बाद AD is equal to AS होना चाहिए, AD को C प्लस I बोलते हैं, AS को C प्लस S बोलते हैं, दोनों को बराबर रखा तो SI अप्रोच मिल गया आपको। तो कीन्स के अकॉर्डिंग दो अप्रोचेज हैं, कौन कौन सी दो अप्रोचेज हैं, एक AD AS approach, SI approach. Sorted. Assumption लिए हैं हमने कुछ, स्क्रीनशॉट ले लो, ये सब पढ़ चुके हो। एजम्पशन क्या लिए हैं हमने कि हम जितनी भी चीजें पढ़ रहे हैं वो सब शॉर्ट रन में पढ़ रहे हैं, ठीक है। सारी की सारी चीजें हम किस रन में पढ़ रहे हैं, शॉर्ट रन में पढ़ रहे हैं। प्राइस को हम कांस्टेंट एज्यूम करके चल रहे हैं, इन्वेस्टमेंट को भी हम ऑटोनॉमस मान के चल रहे हैं, यानी सेम लेके चल रहे हैं। उसके बाद हम लोग टू सेक्टर मॉडल पढ़ रहे हैं, यानी कि ना तो गवर्नमेंट है और ना ही फॉरेन सेक्टर है। बेसिक सी बात है जो आपको सब पता है। देखो इकोनॉमिक्स में कोई भी लॉ हो उसमें बहुत सारे एजम्पशंस होते हैं, क्योंकि ये एक स्ट्रेट फॉरवर्ड साइंस नहीं है, इसके अंदर हमें बहुत सारी चीजें एज्यूम करनी पड़ती हैं। ओके, अच्छा सॉर्टेड हो गया। उसके बाद क्या है सर, ADS अप्रोच आ गया। तो देखो कैसे लिखोगे, पूरा लिख के आना, छह नंबर में आएगा ADS approach. According to Keynesian theory equilibrium level of income is determined when AD, जिसको हम C प्लस I बोलते हैं, वो बराबर आ जाए AS के। अब AD के दो कंपोनेंट हैं, C प्लस I यानी C अलग I अलग। C क्या होता है कंजम्पशन, I क्या होता है ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट, दोनों को डिफाइन कर दिया। उसके बाद AS के दो कंपोनेंट है, AS को डिफाइन कर दिया, AS is C plus S, ठीक है। फिर एक शेड्यूल बना दिया, शेड्यूल मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया कहाँ पे इक्विलिब्रियम है, कहाँ पे AD ग्रेटर देन AS है, कहाँ पे AD लेस देन AS है। फिर एक कर्व बना दिया जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, इक्विलिब्रियम कहाँ पे मिला, सारी चीजें। अब कर्व का एक्सप्लेनेशन लिख दिया। एक्सप्लेनेशन में तो तुम लोग महान हो। एडी कर्व क्या दिखाता है कि खर्चा कितना करने वाले हैं कंज्यूमर्स और फर्म्स। इकोनॉमी इक्विलिब्रियम कहाँ पे है, जहां पे पॉइंट ई आया। सर पॉइंट ई कौन सा है, ये जहां पे एडी और एएस बराबर हैं, ठीक है। उसके बाद O Y equilibrium level of output आ गया। Sir equilibrium level of output कहाँ पे आया, ये आ गया बेटा, ये ओ वाई, ओ से लेके वाई तक, है ना। अब मैंने आपको इस कर्व में एक चीज समझाई थी अपने डायग्राम में, क्या चीज समझाई थी मैं यहाँ पे दोबारा से बनाने की कोशिश करता हूँ ताकि आपको समझ में आए। मैंने आपको समझाया था बच्चों कि अगर ये पहले हो, यहाँ पे हो, ये और ये, तो इस पर्टिकुलर एरिया को हम लोग क्या बोलते हैं कि यहाँ पे ऊपर कौन सा है, AD, AD greater than AS, है ना। आपको इधर की तरफ जाना है क्योंकि इक्विलिब्रियम चाहिए ना आपको, है ना, ये बना के आना। और ये है, यहां से ऊपर चलें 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 तो ये पॉइंट आएगा और ये आएगा। यहाँ पे क्या ज्यादा है, देखो ये ऊपर है, यहाँ पे AD लेस देन AS है, तो यहाँ से भी आपको, बट यहाँ से इधर की तरफ जाना होगा, तो एरो लगा के आना किधर से किधर जाना है हमें। परफेक्ट, स्क्रीनशॉट ले लो डायग्राम का, वैसे तो आपने बनाया होगा।
चलो अब उसके बाद क्या लिखा हुआ है, इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ इनकम 400 करोड़ है, AD is equal to S. अपने वाली ले लेना जो हमने ली हुई है, इसने अपने टेबल के हिसाब से बताई है, मैंने टेबल शायद इसने 40 और 20 का डिफरेंस था, हाँ इसने यहाँ पे 40 40 लिया है, हमने 20 20 लिया है, तो वो इसलिए फर्क आ रहा है, ठीक है। इसके बाद क्या आता है, वेरी इंपॉर्टेंट, इसी सिचुएशन को इफेक्टिव डिमांड बोलते हैं। एग्जाम में आया हुआ है, what do you understand by the term effective demand. जहां पे एडी बराबर एएस होते हैं उसी सिचुएशन को, उस डिमांड को हम इफेक्टिव डिमांड बोलते हैं, ठीक है जी। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि सर अगर एडी ग्रेटर देन एएस हो तो क्या होता है, एडी लेस देन एएस हो तो क्या होता है। समझो एडी अगर ज्यादा हो, यानी कि डिमांड अगर ज्यादा हो जाए, इसका मतलब ये है कि जितना हमने एक्सपेक्ट करा था उससे ज्यादा डिमांड हुई। अगर उससे ज्यादा डिमांड हुई तो उस सिचुएशन में हमारे पास सामान की शॉर्टेज हो जाएगी। भाई डिमांड ज्यादा है, लोग ज्यादा खरीद रहे हैं, सामान की शॉर्टेज हो गई। सामान की अगर शॉर्टेज हो गई, इसका मतलब बहुत सिंपल है, इसका मतलब ये है कि सामान कम पड़ गया। सामान अगर कम पड़ गया तो क्या करोगे आप, आपको अपना जो भी इन्वेंट्री है वो यूटिलाइज करना पड़ेगा। तो इन्वेंट्री कम, इन्वेंट्री कम होने से अब हमें आगे आने वाले टाइम में प्रोडक्शन बढ़ाना पड़ेगा। प्रोडक्शन बढ़ाएंगे तो ज़्यादा लोगों की जरूरत पड़ेगी, तो एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेगा। तो इसके ये इंपैक्ट आपको लिख के आने हैं कि अगर ग्रेटर देन एएस हो जाता है एडी, तो उस सिनेरियो में जो इन्वेंट्री है वो कम हो जाएगा। सही करने के लिए आउटपुट बढ़ाओगे, प्रोडक्शन बढ़ाओगे, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, ठीक है या नहीं है, ये यहाँ पे लिखा हुआ है। When AD is more than AS, it means that firms and consumers would be buying more goods than the firms are willing to produce. Firm नहीं बना पाई इतना। As a result, inventory will fall. Inventory कम हो जाएगा। To bring the inventory back to desired level, firm would resort to increase in employment and output. Output बढ़ेगा, employment बढ़ेगा, जब तक हम वापस से equilibrium पे नहीं आ जाते। AD less than AS हो जाए तो उल्टा हो गया। उल्टा क्या हुआ, डिमांड ही नहीं हो रही, यानी लोग मांग ही नहीं रहे सामान। अगर लोग सामान नहीं मांग रहे बच्चे, तो उस सिनेरियो में इन्वेंट्री ज्यादा हो जाएगा, स्टॉक पड़ा रहेगा आपके पास। स्टॉक जब ऑलरेडी पड़ा है तो आप प्रोडक्शन करोगे नहीं, तो प्रोडक्शन कम हो जाएगी। प्रोडक्शन कम होगी तो लेबर को क्यों रखोगे, लेबर भी कम यानी एम्प्लॉयमेंट भी कम हो जाएगी। वो हम यहाँ लिखेंगे AD is less than AS, तो उस सिनेरियो में जो सी प्लस आई यानी कि जो एडी कर्व है वो नीचे आ जाता है 45 डिग्री लाइन यानी एएस कर्व के। It means that firms and consumers would be buying less goods, कम खरीद रहे हैं। As a result inventory would rise, inventory ज्यादा हो जाएगा भाई, जब सामान बिका ही नहीं तो स्टॉक बढ़ गया। To clear the unwanted increase in inventory, firms plan to decrease the employment. Employment कम करेंगे, आउटपुट कम करेंगे, जब तक हम वापस से इक्विलिब्रियम पे नहीं आ जाते। सॉर्टेड, क्लियर हो गया, आना वापस इक्विलिब्रियम पे ही है। Then we have SI approach, same same table, बस सेविंग बराबर इन्वेस्टमेंट आना चाहिए। आप इस तरीके से दोनों का एक साथ भी बना के आ सकते हो, इक्विलिब्रियम दोनों का एक जगह पे ही दिखा दिया, परफेक्ट हो गया। सर ये दोनों वाला कर्व एक बार बना के दिखा दो, आ जाओ। हर चीज मुझे तुम्हारी क्लियर करनी है तो तुम्हें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। देखो इस तरीके से मैं दो कर्व्स बना दूंगा। सबसे पहले ऐसे ही बना के आना, एग्जाम में कोई दिक्कत नहीं है, मतलब इसी ऑर्डर में बनाना तो गलत नहीं होंगे आपके। फ्री हैंड स्केल से बना सकते हो, कोई प्लॉट करने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले 45 डिग्री की लाइन ले लो, इसको हम AS बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ से AD ले लो, परफेक्ट। ये आपका इक्विलिब्रियम आ गया, दिस इज योर इक्विलिब्रियम। यहाँ पे क्या करो, यहाँ पे एक इन्वेस्टमेंट की लाइन ले लो सबसे पहले, फिर यहाँ से सीधा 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 एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो यहाँ पे, क्योंकि दोनों को इकट्ठा दिखाना था ना, तो ये इक्विलिब्रियम तो ये भी इक्विलिब्रियम। अब क्या करना है, यहाँ से सिंपली सेविंग लेना और इन्हें मिला देना, सीधी सीधी स्ट्रेट लाइन बना देना। तो ये देखो दोनों कर्व बन गए, ये इक्विलिब्रियम हो गया एज पर SI अप्रोच और ये इक्विलिब्रियम हो गया एज पर ADS अप्रोच। लो जी, सामने सामने मैंने आपको दोनों चीजें दिखा दी, सही है। यहाँ पे आपने ADS, यहाँ पे सेविंग इन्वेस्टमेंट, यहाँ पे income output employment, income output employment, ठीक हो गया, परफेक्ट। चलो अब क्या है हमारे पास सर, एक्सप्लेनेशन। वापस से इस कर्व को एक्सप्लेन करो कि भाई इन्वेस्टमेंट क्या होता है, investment curve parallel to X axis होता है ऑटोनॉमस की वजह से। सेविंग कर्व कैसा होता है, नेगेटिव से शुरू होता है, वो सब बता दो। इकोनॉमिक इक्विलिब्रियम पे आएगा पॉइंट ई पे, जहां पे सेविंग इन्वेस्टमेंट बराबर होंगे, जहां पे X ain't saving X ain't investment के बराबर होंगे। एंट मतलब planned, right. O Y equilibrium level of output आ गया। ओ वाई क्या है सर, ओ वाई जो नीचे आउटपुट आया है, परफेक्ट। उसके बाद सर ये दो सिचुएशंस क्या हैं, अगर सेविंग ग्रेटर देन इन्वेस्टमेंट आया तो क्या, सेविंग लेस देन इन्वेस्टमेंट आया तो क्या, सेम, बिल्कुल सेम वही चीज जो पीछे लिखी। सेविंग अगर ज्यादा हो रही है इसका मतलब लोग खर्चा नहीं कर रहे, खर्चा नहीं कर रहे का मतलब डिमांड नहीं है भाई, सेम चीज, डिमांड नहीं है अगर तो क्या होने वाला है, इन्वेंट्री बढ़ जाएगा, सही है। उसको ठीक करने के लिए अगली बार से प्रोडक्शन कम करना पड़ेगा, एम्प्लॉयमेंट कम होगा। और अगर सेविंग लेस देन इन्वेस्टमेंट आ रहा होगा, लेस देन इन्वेस्टमेंट का मतलब है कि लोग खर्चा ज्यादा कर रहे हैं तभी तो सेविंग कम हो रही है, खर्चा ज्यादा करेंगे तो सेविंग कम होगा, सेविंग कम है इसका मतलब डिमांड ज्यादा है, डिमांड ज्यादा है तो इन्वेंट्री गिर जाएगा। सही करने के लिए क्या करोगे, प्रोडक्शन बढ़ाओगे, एम्प्लॉयमेंट बढ़ाओगे, वो चीज यहाँ पे लिखी हुई। सेविंग लेस है इसका मतलब लोग खर्चा ज्यादा कर रहे हैं। If planned saving is less than planned investment it means that household are consuming more, as a result inventory would fall. वही सेम चीज, वही सेम चीज यहाँ है। ये आप ध्यान से एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, रीड कर लो। इसी के साथ बच्चों इस चैप्टर का पहला टॉपिक हमारा खत्म, जो कि था how to find equilibrium using ADS approach and SI approach. पक्का पेपर में आएगा इन दोनों में से एक, 6 नंबर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सावधान इंडिया सवाल, तैयार कर लो आज ही। अब चलते हैं दूसरे टॉपिक की तरफ, जो कि है हमारे पास, ये तो अभी बताऊंगा तुम्हें, investment multiplier. बहुत शानदार, बहुत सिंपल सा टॉपिक, समझो, करो, खत्म करो। चलो अब चलते हैं हम मल्टीप्लायर की तरफ। चलो हेडिंग डालो अब जल्दी से मेरे साथ साथ, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
Concept of investment multiplier which is denoted by K। ठीक है, जो जो पढ़ाने वाला हूं बहुत शानदार होने वाला है और तुम्हें एकदम क्लैरिटी आ जाएगा, सही है। और ये जो रिवीजन सीरीज है ना, मतलब मुझे सच में इतना मजा आ रहा है। मैंने गवर्नमेंट बजट पढ़ाया, मैंने बीओपी पढ़ाया, मैंने फॉरेन एक्सचेंज पढ़ाया, और मुझे लिटरली कई बार होता है ना एक इनर सेंस ऑफ एप्रिसिएशन आता है कि यार क्या शानदार। देखो टीचिंग एक आर्ट है, आप जैसे जैसे पढ़ाते आते हो ना, आप वैसे वैसे बेटर होते चले आते हो। तो मुझे लिटरली एक इनर सेटिस्फैक्शन खुद मिल रहा है कि this is my best till now, जो मैं पढ़ा रहा हूँ, जिस क्लैरिटी के साथ मैं पढ़ा रहा हूँ, जिस क्लैरिटी ऑफ थॉट्स के साथ मैं पढ़ा रहा हूँ, मुझे मजा आ रहा है। एंड आई रियली होप आप लोगों को भी उतना ही मजा आ रहा होगा। तो यार फोड़ देंगे यार बिल्कुल, मतलब कुछ छोड़ेंगे ही नहीं, कॉन्सेप्ट तो ऐसा कर देंगे। देखो इसमें क्या क्या पढ़ना है। सबसे पहले meaning of multiplier, meaning of multiplier, और हाँ तबीयत खराब हो कुछ भी हो काम करूंगा, एंड जो तुमसे प्यार है ना दिल से वो ऐसे ही रहेगा, चाहे साला कुछ भी हो जाए। I am so sorry, मैं जज्बाती हो गया, बट तुम्हारे एग्जाम्स हैं, तुम्हें फोड़ना है और तुम्हें बढ़िया मार्क्स लेके आने हैं, करियर तुम्हें बहुत शानदार बनाना है, और उसमें मैंने एक परसेंट भी कंट्रीब्यूट कर दिया ना, मेरा यहाँ पे होना सफल हो जाएगा। मीनिंग ऑफ मल्टीप्लायर। दूसरा relationship with MPC and MPS. तीसरा मीनिंग ऑफ मल्टीप्लायर हो गया, रिलेशनशिप विद एमपीसी एमपीएस हो गया, minimum and maximum value of multiplier, formulas. लो ये चार टॉपिक्स हैं जो आपको इस पर्टिकुलर टॉपिक को समझने में मदद करेंगे। परफेक्ट, शुरू करते हैं हम मल्टीप्लायर के साथ कि मल्टीप्लायर होता क्या है। देखो बड़ा सिंपल सा फंडामेंटल है। मल्टीप्लायर ये बोलता है कि इकोनॉमी में जब भी इन्वेस्टमेंट होगा, इकोनॉमी में जब भी इन्वेस्टमेंट होगा उसके कई गुना इनकम जनरेट होने वाला है। कई गुना इनकम जनरेट होने वाला है का क्या मतलब है? इसका मतलब है बेटा जी कि अगर इकोनॉमी में सपोज एक हजार करोड़ रुपए आए, इन्वेस्टमेंट हुई। देखो होता क्या है, जब भी सरकार इन्वेस्टमेंट करता है, जैसे कोई ब्रिज बनाता है, डैम बनाता है, बड़ी बिल्डिंग बनाता है, कुछ भी गवर्नमेंट बनाएगा, तो वो पैसा लोगों के पास ही आएगा। लोगों के पास कैसे आएगा भाई? सामान खरीदेंगे, वो सब बनने में रेता, सीमेंट, ईंटें, सरिया, कितना सामान खरीदना पड़ेगा, लेबर को सैलरी देंगे, तो कितने लोगों के घर पे पैसा पहुंचेगा। फिर वो लोग स्कूल की फीस देंगे, खाने का सामान खरीदेंगे, शूज खरीदेंगे, बैग्स खरीदेंगे, उसके अलावा पानी, कितने कितने सारे लोग हैं जो जुड़े हुए होंगे, वो पैसा वहां घूमेगा, फिर वहां से पैसा और घूमेगा। तो इकोनॉमी में जब भी इन्वेस्टमेंट होता है ना, उससे कई गुना इनकम जनरेट होती है। लेट सपोज यहां से एक हजार से दस हजार करोड़ की इनकम जनरेट हो गई, तो हम बोल देंगे कि इकोनॉमी में पैसा कितना टाइम्स हो गया, टेन टाइम्स हो गया। ये टेन टाइम्स ही वैल्यू ऑफ मल्टीप्लायर है, टेन टाइम्स ही वैल्यू ऑफ मल्टीप्लायर है। अब मैं एक बात बताओ, ये जो टेन टाइम्स आया ये तभी आया ना जब खर्चा हुआ, अगर खर्चा ही ना होता फिर कैसे होता? तो जो मल्टीप्लायर है ना वो सीधा सीधा किस पे डिपेंडेंट होता है? सीधा सीधा डिपेंडेंट होता है एमपीसी पे, सीधा सीधा कि मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, अगर इनकम बढ़ेगी तो कितना खर्चा बढ़ रहा है, जितना ज्यादा खर्चा होगा उतने ज्यादा लेवल की इनकम बढ़ने वाली है देश में, समझ रहे हो? अब देखो मैं इसको और प्रैक्टिकली समझाता हूं। लेट सपोज हम लोग एक टेबल बना लेते हैं, ठीक है, यहां पे ले लेते हैं हम राउंड, यहां पे हम ले लेते हैं इन्वेस्टमेंट, ठीक है, इन्वेस्टमेंट के बाद मैं ले लेता हूं कंजम्पशन, कंजम्पशन के बाद मैं ले लेता हूं सेविंग्स, ठीक है, और या हम कंजम्पशन इनकम ले लो, कंजम्पशन ले लो, सेविंग ले लो, ठीक हो गया, परफेक्ट हो गया। अब देखो सपोज फॉर एग्जांपल हम इस तरीके से लेते हैं कि फर्स्ट राउंड में सरकार ने एक हजार करोड़ रुपए खर्च करे, एक हजार करोड़ रुपए खर्च करे, तो एक हजार करोड़ अगर खर्च करे तो उस एक हजार करोड़ का सीधा सीधा वो पैसा इकोनॉमी में आ गया। तो पहले राउंड में तो एक हजार करोड़ की ही इनकम जनरेट हो जाती है स्ट्रेट फॉरवर्ड। पहले राउंड में जितना आपने इन्वेस्ट करा उतनी ही इनकम जनरेट हो गई। इसका मतलब के की जो वैल्यू है वो वन तो होगी ही होगी। देखो एक हजार से एक हजार हो गया या नहीं हो गया? के की मिनिमम वैल्यू वन तो होगी होगी भाई, जितना गवर्नमेंट ने खर्चा करा उतनी तो इनकम हो ही गई ना, उसमें तो ज्यादा सोचना ही नहीं है। तो मिनिमम वैल्यू वन तो हो ही गई, ये तो हमेशा होगी ही होगी। अब सर इस पे बहुत कुछ डिपेंड करता है, इस पे बहुत कुछ डिपेंड करता है। लेट सपोज मैं बोल देता हूं कि यहां पे हम एमपीसी मान के चल रहे हैं जीरो पॉइंट नाइन मान लो, ठीक है, आप एमपीसी कितना मान लो जीरो पॉइंट नाइन, कि हमारा जो खर्चा है वो जीरो पॉइंट नाइन होता है। परफेक्ट है, जीरो पॉइंट नाइन हो गया। अब देखते हैं हमारे पास कि कितना कंजम्पशन होगा। भाई हजार करोड़ की इनकम हुई तो खर्चा कितना होगा, नौ सौ करोड़ का। हजार करोड़ की अगर इनकम हुई तो ninety percent, zero point nine is ninety percent, नौ सौ करोड़ का खर्चा हो गया। नौ सौ का जो कंजम्पशन हुआ, अब वो खर्च होगा तो किसी ना किसी की फिर इनकम होगी। भाई पैसा खर्च हुआ तो कोई अपनी जेब में थोड़ा ना रखेगा, किसी ना किसी की फिर इनकम हो जाएगी। तो 900 करोड़, लेट सपोज मैं आपको और आसानी से समझाता हूं, 1000 करोड़ की इन्वेस्टमेंट हुई, 1000 करोड़ किसकी जेब में आ गया, सपोज सीमेंट वाले की जेब में आ गया, लेबर की जेब में आ गया, ठीक है, ये मैं वैसे एग्जाम्पल के तौर पे समझा रहा हूं, ब्रिक्स वाले की जेब में आ गया, है ना, उसके बाद जिनके पास मशीनरी है उनकी जेब में आ गया, उन्होंने खर्चा करा, सही है, उन्होंने 900 खर्चा करा तो 900 घूम के राउंड टू में फिर इनकम हो गई। ये किसकी इनकम हुई, इन सब ने अपने बच्चों की स्कूल की फीस दी, स्कूल की इनकम हो गई, स्कूल ने टीचर्स की सैलरी दी, टीचर की इनकम हो गई। इस तरीके से किताबें खरीदी, ट्यूशन फीस दी, इसके अलावा खाना खरीदा, वीट, राइस, ब्रेड, कितना कितने लोगों की इनकम हुई है, है ना। तो यहाँ पे सेविंग हुई 100 करोड़ की। अब 900 की इनकम हुई है, फिर खर्चा करेंगे कितना, वही नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट आठ सौ दस, नब्बे की फिर सेविंग हो गई, घूम के फिर 810 आ गया।
आ गया या नहीं आ गया? 810, फिर 10% उसका सेव होगा, 729 if I am not wrong, ये चेक कर लेना, 729 फिर इनकम हो जाएगी। अब ये ऐसे ही चलता रहेगा, ये ऐसे ही चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा। ये राउंड्स ऐसे ही, third round, fourth round, fifth round, sixth round, seventh round, and ये ऐसे ही चलता रहेगा। ये कब तक चलेगा सर? ये कब तक चलेगा? ये तब तक चलेगा जब तक आपकी ये सेविंग जो है ये 1000 नहीं हो जाती। यानी जितनी आपकी शुरू में इनकम हुई थी ना, उतनी ही लास्ट में टोटल सेविंग हो जानी चाहिए। परफेक्ट। अब सर जब लास्ट में टोटल सेविंग इतनी हुई तो यहां पे इसका टोटल वैल्यू कितना आएगा? इसका टोटल वैल्यू आने वाला है 9000, और इसका टोटल वैल्यू कितना आने वाला है? 10,000। सर इसका मतलब हमने 1000 करोड़ की अगर इन्वेस्टमेंट करी, उस 1000 करोड़ की इन्वेस्टमेंट से क्या इकोनॉमी में 10,000 करोड़ की इनकम जनरेट हो गई? यस, 1000 करोड़ की इन्वेस्टमेंट से 10,000 करोड़ की टोटल इनकम जनरेट हो गई। सर आपको कैसे पता चला कि यहाँ 10,000 ही आएगा? ये तो टोटल चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है। देखो मुझे ये पता था, ये हिंट था कि यहाँ पे जितना इनकम होता है ना उतना ही लास्ट में सेविंग होता है। परफेक्ट, जितना यहाँ पे टोटल इनकम होता है उतना ही लास्ट में टोटल सेविंग हो जाता है। यहाँ पे टेबल खत्म होती है ये पूरी, सही है। अब मुझे के का एक फॉर्मूला तो मैं यहाँ पे सीधा लिख दूंगा कि मल्टीप्लाई कितना हुआ कि भाई इनकम और उससे होने वाली वैल्यूज। इनकम कितनी जनरेट हुई 10,000, इन्वेस्टमेंट कितनी हुई थी 1000, इन्वेस्टमेंट है 10 टाइम्स। बट तुम्हें सच बताऊं मुझे पहले से पता था कि ये 10 गुना ही आएगा। कैसे पता था? एक फॉर्मूला और है, एक फॉर्मूला और है जो आप एग्जाम में इसके साथ नहीं लिखोगे लेकिन आपको वैसे पता होना चाहिए। वो फॉर्मूला क्या है? 1 अपॉन 1 माइनस एमपीसी, यानी कि 1 अपॉन 1 माइनस एमपीसी आपने कितना लिया था? 0.9, यही लिया था। 1 अपॉन 0.10 यानी कि 10 टाइम्स, ये आपका answer. 10 times is your answer. कितना वैल्यू आ गया आपके पास? 10 टाइम्स आपका आंसर आ गया, समझे? तो ये 10 गुना मुझे पहले से पता था। सर क्या इसका कोई और फॉर्मूला भी होता है? Yes, K is equal to 1 upon 1 minus MPC को क्या बोलते हैं? MPS, 1 upon MPS। तो K के मल्टीप्लायर के कितने फॉर्मूलाज हो गए सर? यहाँ पे फॉर्मूलाज बताओ ना। K is equal to delta Y upon delta I, K is equal to one upon one minus MPC, K is equal to one upon MPS। तो कभी भी आपको एग्जाम में कोई भी फिगर दियो इनमें से, आप उनकी मदद से मल्टीप्लायर निकाल सकते हो। This topic is sorted, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं मीनिंग ऑफ मल्टीप्लायर, तो मैंने आपको बता ही दिया कि जब भी इकोनॉमी में इन्वेस्टमेंट होगी उस इन्वेस्टमेंट से कई गुना इनकम जनरेट होगी, तो उसको हम मल्टीप्लायर बोलते हैं। चलता कैसे है, पूरा टेबल हम दिखा देंगे, ठीक है ना। अब देखो अगर आप ये टेबल पूरा बनाओगे तो यहाँ पे टोटल यही आएगा दस हजार, है ना। सर इसको थोड़ा चेंज करें क्या, थोड़ा इंटरेस्टिंग सा बनाओ ना। आ जाओ एक और बना के देखते हैं। यहाँ पे लेते हैं राउंड, यहाँ पे लेते हैं इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट से कितनी इनकम हुई, इनकम में से कितना कंजम्पशन हुआ, कितना सेविंग हुआ। इस बार हम मान लेते हैं कि कंजम्पशन 0.50 है, यानी जो एमपीसी है वो 0.50 है, और जो इन्वेस्टमेंट है पहले राउंड में वो हम ले लेते हैं 5000 करोड़। चलो अब कोशिश करो तुम लोग, ओरली सोचो, ओरली सोचो, तुम्हें पता होना चाहिए क्या कि सर हमें पता है K is equal to one upon one minus MPC से चुपचाप लगा लेंगे one upon zero point five zero, zero point five zero का इसका आ जाएगा टू टाइम्स। इसका मतलब ये है कि ये जो 5000 करोड़ आया है ना इन्वेस्टमेंट, इस इन्वेस्टमेंट से जो टोटल इनकम होने वाली है वो इसका डबल होने वाली है, that is दस हजार ही होने वाली है। यहाँ पे हो गया या नहीं हो गया? यहाँ सीधा दस हजार लिख दूंगा। अब देखो पांच हजार करोड़ हुआ, पहले में तो पांच हजार ही आएगा, फिफ्टी परसेंट इसका कंज्यूम होगा तो फिफ्टी परसेंट आ गया पच्चीस सौ, सेव कितना होगा पच्चीस सौ, अगले राउंड में पच्चीस सौ की इनकम हो गया। अब इसका आधा बारह सौ पचास खर्च होगा, बारह सौ पचास की हो जाएगी, बारह सौ पचास का आधा, पचास शब्द देखो क्या बोल रहा हूं, बारह सौ पचास का ट्वेल्व फिफ्टी का आधा, ट्वेल्व फिफ्टी का आधा इज सिक्स ट्वेंटी फाइव है ना। तो ऐसे अब ये चलता जाएगा, चलता जाएगा, चलता जाएगा, तो यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी पाँच हज़ार और यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी पाँच हज़ार। तो देखो पाँच हज़ार इनकम और ये यहीं आके, और हमें पहले से पता था कि पाँच हज़ार से जस्ट डबल टेन थाउजेंड का ही इनकम जनरेट होने वाला है। टेन थाउजेंड का एमपीसी फिफ्टी परसेंट था तो पाँच हज़ार खर्च, पाँच हज़ार सेव, सही है। लेकिन वहां एग्जाम में क्या लिखोगे, एग्जाम में लिखेंगे ये तो हमारा सीक्रेट वेपन है, इसे छुपा के रखो। क्या लिखेंगे, K is equal to delta Y upon delta I, ये हुआ दस हज़ार और ये था पाँच हज़ार, तो मल्टीप्लायर का वैल्यू टू टाइम्स आया। हमें तो आता है सर, वाह मेरे शेर वाह। चलो सॉर्ट हो गया, मीनिंग ऑफ मल्टीप्लायर आ गया। अब बात करते हैं रिलेशनशिप विद एमपीसी। बच्चों एमपीसी के साथ क्या रिलेशन है, देखो के का फॉर्मूला ही क्या था, one upon one minus MPC या फिर one upon MPS, K is equal to one upon MPS. तो एमपीएस के साथ तो इनवर्स रिलेशनशिप हो गया, फॉर्मूला ही दिखा रहा है, इनवर्स रिलेशनशिप हो गया। अगर आप वैसे भी देखो जब हमने यहाँ पे एमपीसी 0.9 लिया था, जब एमपीसी 0.9 लिया था तो 10 टाइम्स आया था। जब हमने इसको कम करा, जब 0.5 कर दिया तो ये 2 टाइम्स आ गया। इसका मतलब एमपीसी जब कम हुआ तो मल्टीप्लायर भी कम हो गया, और अगर एमपीसी बढ़ाते हैं तो मल्टीप्लायर भी बढ़ जाता है। यानी के का एमपीसी के साथ कैसा रिलेशन है, पॉजिटिव या डायरेक्ट रिलेशनशिप, ठीक है। और अगर एमपीएस के साथ देखूं तो एमपीएस के साथ कैसा आएगा, एमपीएस के साथ आएगा इनवर्स रिलेशनशिप। एमपीएस अगर ज्यादा आएगा तो मल्टीप्लायर कम हो जाएगा, एमपीएस कम होगा तो मल्टीप्लायर ज्यादा हो जाएगा। यार सीधी सीधी सी बात है, जितना खर्चा होगा उतना ही मल्टीप्लाई होने वाला है, जितना ज्यादा सेव होगा उतना कम मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि सेविंग से नहीं मल्टीप्लाई होता पैसा, खर्चे से मल्टीप्लाई होता है, याद रखना। ओके, ये भी हो गया सर, एमपीसी के साथ डायरेक्ट, एमपीएस के साथ inverse. Minimum and maximum value of multiplier आ जाओ। मिनिमम तो मैंने आपको बता दी 1 आएगी, लेकिन फिर भी सर थोड़ा डिटेल में बताओ ना। देखो एमपीसी के ऊपर डिपेंडेंट है, आपने देख लिया। एमपीसी का मिनिमम क्या होता है, एमपीसी 0 से 1 के बीच में रहता है। एमपीसी हमेशा किसके बीच में रहता है, 0 से 1 के बीच में। तो अगर बात करूं के की, 1 अपॉन 1 माइनस एमपीसी, तो यहां पे 1 upon 1 minus 0, 1 upon 1, minimum value 1 आ गई। देखो अगर एमपीसी को 0 रखा, जो इसकी मिनिमम वैल्यू है, तो के कम से कम कितना आया, 1, यानी एक गुना तो होगा ही होगा यार, तो कॉमन सेंस है, है ना। अगर मैक्सिमम की बात करूं, 1 upon 1 minus MPC, 1 upon 1 minus 1, 1 upon 0, infinite ही हो गया भाई ये तो। तो जो मल्टीप्लायर है कम से कम एक गुना तो होगा ही होगा, और ज्यादा कितना हो जाए उसकी कोई गारंटी नहीं है भाई। ज्यादा तो अनलिमिटेड तक पैसा बढ़ सकता है, कितने गुना मल्टीप्लाई हो जाए हमें कुछ नहीं पता, है ना। तो क्या है यहाँ पे हमारे पास जो क्वेश्चंस इससे आ सकते हैं, मैंने तुम्हारे सारे क्लियर कर दिए। सर मीनिंग एंड वर्किंग समझा दो, समझा दिया। रिलेशनशिप डिटेल में पढ़ लिया, मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू बड़े अच्छे से पढ़ ली, फॉर्मूला सारे पढ़ लिए, सॉर्टेड। चलो आ जाओ, कॉन्सेप्ट अब कुछ भी लिख दे यार। Multiplier is the ratio of increase in income due to increase in investment. Investment बढ़ा तो इनकम भी बढ़ गया। Keynes believe that initial increment in investment increases the final income by many times. आप जब थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट बढ़ाते हो उससे जो फाइनल इनकम है वो कई गुना बढ़ती है। सही बात है, हमने यही सीखा है। Multiplier explains how many times income increases, कितने गुना इनकम बढ़ती है ये मल्टीप्लायर दिखाता है। एडिशनल इन्वेस्टमेंट ऑफ 4000 crore generates an additional income of 16,000 crore, ये फॉर्मूला लिख के वैल्यू बता रहा है। वर्किंग ऑफ मल्टीप्लायर मैं आपको सिखा चुका हूं सारा, क्या लिया है, it is the ratio of, ये हो गया, दूसरा फॉर्मूला हो गया, तीसरा फॉर्मूला हो गया। Working of multiplier is based on the fact that one person expenditure is another person's income. सीधी सी बात है, एक का खर्चा तो दूसरे की income.
When an additional investment is made, income increases many times, income कई गुना बढ़ जाती है, बिल्कुल सही है। अब इसको हम एक एग्जाम्पल के तौर से समझते हैं। इसने 100 लिया हुआ है और वैल्यू एमपीसी की 0.9 ली हुई है। तो देखो यहाँ 100 से शुरू हुआ था ना, बस ये याद रखना, ये हिंट है इसका बड़ा आसान। क्या सर, जितनी शुरू में, जितनी शुरू में अरे हमारे पास इनकम होती है उतनी ही लास्ट में टोटल सेविंग्स होती है। तो ये बात आपको याद रखनी है, परफेक्ट। और ये जितनी इन्वेस्टमेंट उसका मैनी फोल्ड्स इनकम जनरेट हो जाती है। ऐसा टेबल बनाओ, फिर उसका एक्सप्लेनेशन ये लिखना है हमें। सपोज एडिशनल इन्वेस्टमेंट ऑफ 1000 करोड़, हमारा वाला 1000 था ना, मैं वो लेता हूँ। 1000 crore is made to construct a flyover, सरकार फ्लाईओवर बना रही है, वाह। This extra investment will generate an extra income of, कितनी इनकम जनरेट होने वाली है यहां से? एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट से पहले राउंड में सेम आएगा, 1000 से 1000 की तो हो ही गई, तभी तो वन टाइम था, है ना। एमपीसी अगर 0.9 लेते हैं तो जो भी रिसिपिएंट होगा इस 1000 करोड़ का, इसने 100 लिया है तो ये 100 लिख रहा है, है ना, हमें एक जीरो और लगानी है। तो हमारे केस में 900 खर्च हो रहा था, इसके केस में 90 खर्च हो रहा है, ठीक है। अगले राउंड में 90% से इनकम बढ़ जाएगी, बिल्कुल सही है। देखो 100 से 90 हो गया था ना, हमारे में 900 हो गया था, हमारे में 810 हो गया था, राइट। तो हर राउंड में 90% से क्या बढ़ने लगेगी, इनकम बढ़ने लगेगी, perfect. And the rest will be saved, खर्चा भी ऐसे ही होता रहेगा। This multiplier process will go on and consumption expenditure in every round will be 0.9 times, 0.9 times से बढ़ने वाला है क्योंकि खर्चा ही उतना हो रहा है। At last, initial investment of 1000 crore leads to total increase of 10,000 crore in the income. इसने एक जीरो कम लिया, कंफ्यूज मत होना क्योंकि इसने 100 लिया हुआ है, हमने 1000 लिया था अपने एग्जाम्पल में, तो एक एक जीरो बढ़ाना बस। मल्टीप्लायर का वैल्यू 10 टाइम्स आ गया, फॉर्मूलाज आ जाते हैं ये। उसके बाद अगर मल्टीप्लायर आपको ढूंढना हो कि फॉर्मूला कैसे निकला, तो देखो we know that y is equal to C plus I, delta y is equal to delta C plus delta I. यहां पे रखा, इक्वेट करा और फॉर्मूला निकला है एमपीसी के, सॉरी मल्टीप्लायर का। तो अगर कभी पूछ ले तो आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करनी आनी चाहिए, आपका सीधा सीधा मल्टीप्लायर का फॉर्मूला निकल आएगा। This is how multiplier works, ठीक है। अब हमारे पास एक छोटा सा टॉपिक और बचा, ये इक्विलिब्रियम लेवल, जिसमें हम बात करेंगे फुल एम्प्लॉयमेंट, अंडर एम्प्लॉयमेंट और ओवर फुल एम्प्लॉयमेंट की। तो जो इक्विलिब्रियम है ना, जो हमारे ट्रेडिशनल इकोनॉमिस्ट थे, ट्रेडिशनल, वो तो ये बोलते थे कि जो इक्विलिब्रियम है वो बस एक ही जगह पे हो सकता है, जिसको हम फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम बोलते हैं। बट जो मॉडर्न इकोनॉमिस्ट आ रहे हैं ना, नए नए इकोनॉमिस्ट, उन्होंने बोला नहीं भाई, इक्विलिब्रियम तीन जगह पे हो सकता है। एक होता है फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम, एक होता है अंडर एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम और एक होता है over full employment equilibrium. Sir इसका क्या मतलब है? देखो बहुत सिंपल है। फुल एम्प्लॉयमेंट कब होता है कभी भी इकोनॉमी में? फुल एम्प्लॉयमेंट का मतलब होता है कि इकोनॉमी बहुत अच्छी चल रही है, जितने भी लोग जो विलिंग और एबल है काम करने के लिए उनको काम मिल गया है। लास्ट चैप्टर में पढ़ाया था, उसको फुल एम्प्लॉयमेंट बोलते हैं। तो यहाँ पे हम कंसिडर करते हैं कि इकोनॉमी में एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पे एडी और एएस बराबर हैं, ये इक्विलिब्रियम है, और यहीं पे फुल एम्प्लॉयमेंट भी है, यानी इसी पॉइंट पे फुल एम्प्लॉयमेंट भी है। तो एक ऐसा इक्विलिब्रियम लेवल जहां पे इकोनॉमी इक्विलिब्रियम पे ऑपरेट कर रही है एंड उसी प्लेस पे हमें फुल एम्प्लॉयमेंट भी देखने को मिल रहा है, यानी फुल एम्प्लॉयमेंट भी वहीं पे है और इक्विलिब्रियम भी वहीं पे है। लेकिन अगर मैं बात करूं अंडर एम्प्लॉयमेंट की, तो अंडर एम्प्लॉयमेंट का मतलब क्या होता है? अंडर एम्प्लॉयमेंट का मतलब होता है लोग जितने केपेबल हैं उतना उन्हें काम नहीं मिल रहा। जैसे बोलता हूं ना कि मैं भाई दस घंटे काम कर सकता हूं, बट काम मुझे चार घंटे का ही मिल रहा है। कारण क्या होता है उसमें? कारण होता है कि इकोनॉमी में डिमांड नहीं है, इकोनॉमी डाउन चल रही है, पैसा नहीं है लोगों के पास, तो यार काम नहीं मिलेगा ना लोगों को। तो अंडर एम्प्लॉयमेंट कब आता है? अंडर एम्प्लॉयमेंट तब आता है बेसिकली जब डिमांड कम हो। देखो ये एएस हो गया, ये एडी हो गया, ये हमारा फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम है। लेकिन अगर डिमांड कम हो जाए, भैया डिमांड ही कम हो जाए इकोनॉमी में, तो एडी नीचे आ जाएगा, ये आ गया एडी वन। अब हमें नया इक्विलिब्रियम ये मिल रहा है, मिल गया या नहीं मिल गया? तो ये तो था हमारे पास कौन सा फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम, बट अब जो हमें ये वाला इक्विलिब्रियम मिला ना, इसको हम क्या बोलते हैं? Under employment equilibrium. Please full forms use करना। ये आ गया हमारे पास under employment equilibrium. Sir under employment क्यों है? उसके कई कारण हो सकते हैं। इन्वेस्टमेंट कम हो रही है इकोनॉमी में, इनकम कम हो रही है इकोनॉमी में, लोग खर्चा नहीं करना चाह रहे, डिमांड कम हो गई। डिमांड कम होगी तो जो इक्विलिब्रियम यहां पे आना था वो इक्विलिब्रियम यहां पे आ गया, कम हो गया या नहीं हो गया? इसको हम अंडर एम्प्लॉयमेंट बोलते हैं। और ओवर फुल एम्प्लॉयमेंट क्या होता है? ओवर फुल एम्प्लॉयमेंट बेसिकली वैसे कोई शब्द नहीं है, ओवर फुल भाई फुल से भी ज्यादा। इसमें सीधी सी बात है कि डिमांड वगैरह बहुत ज्यादा है, तो जो वर्कर्स हैं उनको काम अपनी नीड से भी ज्यादा मिल रहा है, यानी कि दस घंटे काम कर सकता हूं लेकिन काम तेरह तेरह चौदह चौदह घंटे का ओवर टाइम भी करना पड़ रहा है, ओवर फुल काम कर रहा हूं। तो यहां पे बेसिकली क्या होता है, यहां पे ना एडी बहुत ज्यादा होता है। इस सिचुएशन में एडी बहुत ज्यादा होता है कि ये आपका एएस हो गया, ये एडी हो गया, ठीक है। अब हमारे पास फॉर एग्जाम्पल ये फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम था, ये आ गया। अब अगर इकोनॉमी में डिमांड ही बहुत ज्यादा हो, पैसा ही बहुत ज्यादा हो लोगों के पास, तो उस सिनेरियो में एडी बढ़ता चला जाता है, एडी ऊपर आ जाता है। इसको मैं बोल देता हूं एडी वन। तो यहां पे हमें एक नया इक्विलिब्रियम मिला, यहाँ पे हमें एक नया इक्विलिब्रियम मिला और हमारा आउटपुट भी बढ़ के आ गया। तो इस पर्टिकुलर इक्विलिब्रियम को हम क्या बोलते हैं, कौन सा equilibrium, over full employment equilibrium. तो तीन प्रकार के इक्विलिब्रियम है, सिंपल याद रखना। अगर फुल एम्प्लॉयमेंट तो यहाँ पे एडी बराबर एएस, बिल्कुल इक्विलिब्रियम पे आ जाएगा। अंडर एम्प्लॉयमेंट जब एडी कम होता है, ओवर फुल जब एडी ज्यादा होता है। ठीक है, आओ चेक करो, छोटा सा टॉपिक है, ऐसा कुछ खास नहीं है इसके अंदर, बड़ा सिंपल सा टॉपिक है। फुल एम्प्लॉयमेंट क्या बोला, the situation when AD is equal to AS at full employment level. Simple, यहां पे आप दिखा सकते हो, वही सिंपल कर्व है, ई फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम है, सही है, और आउटपुट आपका सीधा सीधा ये आ गया। ओके, अंडर एम्प्लॉयमेंट की बात करूं तो देखो अंडर एम्प्लॉयमेंट में एडी कम होता है, ये वाला पॉइंट कौन सा आया, point of under employment equilibrium, ये वाला पॉइंट कौन सा आया, point of full employment equilibrium. Perfect हो गया। उसके बाद ये होता कब है, situation when AD is equal to AS when resources are not fully utilized, resources properly utilize नहीं है, ये फुल एम्प्लॉयमेंट से पहले आ जाता है, ठीक है, और ये जब एडी बहुत बढ़ के आ रहा होता है और ये फुल एम्प्लॉयमेंट के बाद में आता है। यहाँ पे क्या है, it refers to a situation when AD is equal to, यहाँ एएस लगा लेना, beyond the full employment level, it occurs after full employment level. तो ये होता है हमारे पास बच्चों full employment, over full employment और under employment equilibrium. I hope आप लोग को चैप्टर पूरा बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। बस अब तुम लोगों को इसके साथ साथ आपके पास जो भी बुक है, क्योंकि मैं इसके पीवाईक्यूज परसों कराने वाला हूँ नाइन्थ चैप्टर कराने के बाद, तो आपके पास जो भी बुक है उस बुक में से एक बार क्वेश्चंस चेक कर लो, जो भी किताब आप यूज करते हो आपके सारे हो जाएंगे, trust me on this part. और खूब मेहनत करो, सेवन एट आज तैयार कर लेना, तभी मजा आएगा भाई। देखो स्ट्रैटेजी का सेवन एट आज तैयार करने हैं anyhow. Thank you so much, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।